टूथपेस्ट का इस्तेमाल तो हम रोज़ाना करते हैं, लेकिन इससे जुड़ी कई जानकारियाँ ऐसी हैं जिनके बारे में हमें पता नहीं है। अगर आप टूथपेस्ट के ट्यूब पर ध्यान दिए होंगे तो उस पर अलग अलग रंग की पट्टियाँ बनी होती हैं। लाल, हरा, काला और नीले रंग से बनी इन पट्टियों का मतलब शायद ही आप जानते होंगे। तो चलिए जानते हैं इनके बारे में। टूथपेस्ट के ट्यूब पर बनी नीली पट्टी का मतलब होता है दवा युक्त टूथपेस्ट। हरी पट्टी का मतलब होता है पूरी तरह से प्राकृतिक। लाल पट्टी का मतलब होता है प्राकृतिक और केमिकल का मिश्रण, और काली पट्टी का मतलब होता है पूरी तरह से केमिकल। हालाँकि यह पूरी तरह से गलत जानकारी है। ऐसी भी अफवाह उड़ी थी कि काले रंग की पट्टी वाले टूथपेस्ट में ज़्यादा केमिकल होता है, ऐसे में इसका इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। इसी तरह लाल रंग की पट्टी वाले टूथपेस्ट के बारे में बताया गया था कि इसमें भी केमिकल होते हैं, लेकिन यह काले वाले से थोड़ा बेहतर होता है। इंटरनेट पर सिर्फ नीले और हरे रंग की पट्टी वाला टूथपेस्ट ही इस्तेमाल करने की सलाह दी गई थी। साइंटिफिक अमेरिकन नामक एक वेबसाइट के मुताबिक दुनिया में जो कुछ भी है वो तकनीकी रूप से एक केमिकल है। यहाँ तक कि सभी प्राकृतिक चीज़ें भी एक प्रकार का केमिकल ही होती हैं। ऐसे में केमिकल या बिना केमिकल वाले प्रोडक्ट का तो कोई सवाल ही नहीं उठता। दरअसल टूथपेस्ट के ट्यूब पर बनी अलग अलग रंग की पट्टियाँ इंसान के लिए बेकार हैं, निरर्थक हैं। असल में यह रंग ट्यूब बनाने वाली मशीनों में लगे लाइट सेंसर को यह संकेत देता है कि ट्यूब किस प्रकार की और किस आकार की बनानी है। इसे सिर्फ लाइट सेंसर ही समझ सकते हैं, ना कि इंसान। ऐसे वीडियोस के लिए वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।